हाई दोस्तों आपके लिए काना दर वीडियो लेके आया हूं जो विकली आनलेसिस रहेगा 31 में से 4 जून तक तो इस विक में निफ्टी और बैंक निफ्टी का किस तरह से ट्रेंड रहेगा इस वीडियो में देखने वाले और आपको यह अच्छा लगते वीडियो को लाइक करना मत बुले चैनल को सब्स्राइब केजिए और बेल अगों को प्रेस कीजिए ताकि इस तरकी ओर रूडियो में आपके लिए लात रहा हूं चले अभी चार्ट को चलते चार्ट पर देखते हैं कि यहां पर विकली कैंडश्टिक लगा है मैंने जो की निफ्टी का है तो अपने के लिए जो उपर की दरफ 1.6 का जो रिट्रेस्मेंट आ रहा है मैंने सबसे हो की 16,250 का लेवल है यहां पर मैं उसको मार्क कर दे तो ब्लैक कलर में कर दूंगा तो यह क्रूशल लेवल उपर की दरफ रिट्रेस्मेंट का देखने को मैं लेकिन जो वीकली है लेवल जो निकल के आ रहे है यह बहुत इंपॉर्टन है बहुत लग पूछ रहे हैं तो किस तरह से आपन उसको मतलब किस तरह से आपन उसके लेवल निकल सकते तो इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हो अभी तेख सकते निप्टी का ओल टाम हाज लग चुका है त तो याता यह यह बहुत लेवल और इसके ऊषकिक उपर यह बहुत कर दिया तो के तो निचे की तरफ देखना है subject लेकिन अगर नीचे की तरह तो फिर से यह में इस लो से इस हाइट श्क्रुशल लेवल आहेगा जो कि support निकल आएकर आएगा जो कि 14,943 का लेवल है तो यह नीची के दरब strongest support है 15,943 का support है अगर इसके नीचे जाता है अगर इस week का जो लोग का break होने कवाद तो यह नीची के दरब यहाँ पर support ले सकता है तो यह levels मैंने आपके लिए बता दे तो अगले week के लिए इन level के सा all time high के पास तो नहीं है लेकिन यहाँ पर देखे तो इस high से जो कि 37,712 का यह high ता इस high से इस low का retracement देखे तो उपर की तरफ जो level निकल करा है 0.7 का उसको अच्छीव करना पड़ेगा 36,000 का और उसके बाद में all time high को उसको अच्छीव करना पड़ेगा तो first of all इसके लिए momentum हुआ है उसका अगर retracement level निकाले तो फिर से वही level आ रहा है 1.6 का अगर देखे कि कौन से level है तो 36,000 का crucial level देखनों को मिल रहा है selling pressure देखनों को मिल रहा है तो उपर की दरब अगर 36,500 का बहुत crucial resistance रहेगा इसके उपर निकलता है तो immediately आपको all time high के पास bank nifty जाता हो देखने को मिल सकता है यहां पर देखना पड़ेगा 36,000 का major resistance है bank nifty के लिए लेकिन bank nifty अभी तक फिलाल तो strong ही देखनों को मिल रहा है इसका reason में एक बार फिर से बता हूं था पिछली बार यहां से buying momentum होता यहां पिछली बार जो buying momentum होता यहां से उसने support लिया है और यहां पर उपर की तब resistance के लिए work कर सकते है तो यहां पर जो यह लेवल बाते थे विक के लिए एक important level हो सकते है चलिए आपर मैंने nifty और bank nifty का view आपको बता दिया कॉल से लेवल ने किया तो उसका link मैंने description box में दिया गया है जाके वरे telegram channel आप join कर सकते हैं चलिए thank you